साहिग गंज में बुधवार की सुबह सुबह एक दुखद घटना प्रकाश में आई है बुधवार की सुबह जीर्वा बाड़ी ओपी थाना क्षेत्र के मदन साही गांग के गंगा किनारे स्थेती भट्था में एक मां दो बेटे की एक साथ शब मिलने से संसनी पैल गई के पास तीनों मृतकों शब के साथ राष्ट्रिय उच्छ अस्सी जाम कर दिया है तायर जलाकर अपना आक्रोश जता रहे हैं घटना के संबंध में मिली जानकारी के अनुसार मदन साही गांव से सटे गंगा किनारे गांव के ही मोहम्मद कदरुद्दीम बांगला इत भट करता है इत भट्था में उनके दोनों बच्छे एवं पत्नी भी सहयोग करते हैं मंगलवार बुद्वार की रात लगभग दो बजे बजे बारिश होने लगी जिससे इत भट्था में इता बचाव के लिए मोहम्मद कदरुद्दीन की पत्नी शकिला बीवी उम्र लगभग 50 साल पुत्र मोहम्मद अली शेर उम्र लगभग 25 साल एवं पुत्र मोहम्मद गुर शेर उम्र लगभग 22 साली भट्था पर एट को बचाने के लिए धकने गए थे सुबह तक नहीं लोटने पर जब वहां पर कदरुद्दीन अपने छोटे बेटे के साथ गया तो देखा क की तीनों का शव एक दूसरे पर पढ़ा हुआ है घटना की सूचना गांव में आग की तरह फैल गई तकाल भारी संख्या में लोग घटना स्थल पर पहुंच गए वहीं से ग्रामीनों द्वारा पुलिस को सूचना दी गई मौके पर पुलिस पहुंच कर मामले की जांच पढ़ताल की इसके बाद ग्रामीन तीनों शव को लेकर राष्ट्रिय उच्छ पतहसी को मदन साही गांव के पास जाम कर दिया प्रत्यक्षदर्शियों का कहना है कि तीनों मृतक के शरीर पर चोट के निशान है प्रथम द्रिष्ट्या गला दबाकर एवं पीच पीच कर ह जत्या किये जाने की आशन का स्थानिय ग्रामीन जता रहे हैं। घटना के संबंध में जो स्थानिय लोगों ने बताया उसके अनुसार रात में गंगा किनारे रंगदारी के लिए 10-12 की संख्या में असामाजिक तत्वा आये हुए थे। अग्यात लोगों ग्वारा रात म नाव चलाने वाले नाविकों को भी पीटा गया है। हालांकि पुलिस इसकी पुष्टी नहीं कर रही है। जीर्वा बाड़ी थाना प्रभारी सुनीन कुमार ने बताया कि घटना की जांच की जा रही है। अभी रंगदारी जैसी कोई बात सामने नहीं आई है। घटना क सपष्ट कारण अभी पता नहीं चल पाया है। घटना के कारण का पता भी नहीं चल पा रहा है। इधर आख्रोशित ग्रामीन शब के साथ राष्ट्रियों उच्चपत पर लगातार टायर चलाकर सडक जाम करके पदाधेकारी लोगों को समझाने बुझाने का प्रयास कर रहे हैं समाचार लिखे जाने तक सडक जाम जारी था। रिपोर्ट प्रवीन कुमार स्टार अभी तक साहिद गिंज हम लोग को सुवा सेरी चार बच के लमसम में खत्म हो जाता है ठीक है उसके बाद हम लोग नमाज पढ़के निकलें तो पता चला कि इधर आदमी लोग आया कुछ काम से वो लोग जानकारी दिया कि यहां पर बिर्ट हो गिया है तो हम लोग आएं वहां से देखें देखने लोग मतलब एक दूसरे पर चड़ा हुआ था अब लोग को लग रहा है कि नरेटी दाप के मारा गिया है और उधर का मांजी कुछ वो लोग बताने के लिए तयार नहीं है लेकिन हम लोग जब आया तो बता रहते हैं कि हम लोग से भी रंगदारी मांग रहा था बदमास आ कैज दूर टाइफ का लोग है लोग कई सालों से लोग इटा बनाता है और ध्रल्ट लगाता है और बठर रात में बर्शा उन्याओं इसमये लोग आया है और पूरे तीनों करन रेटी दापे मारा हुआ कौन बन्दवास था ये तो हम लोग नहीं बता सकते हैं कैन कि रात में थे नहीं देन होगे पुलिस को सुचना दिये हैं बोलाए कि कुछ मिनट में आ रहा है इस अब मेरे बहां को नाम है सकीला सब्सक्राइब अब भगिनाग नाम है अली से आए वह आरहे है जो दूसर नाम गुल से यह क्या घटना वाते बताई है घटना तो यह सर के रात में जिए इता जपाने के अधिया इलोक को सात्में जो ऐसे था घटना हुआ और घर को परेवार लोग जो है से उफ नहीं डाना की इलोक गिया तो क्या हो रहा उर्लोक के साथ में सभेट जब हुआ तब हिया अदमी जब पहुंचा तब देखा कि ऐसा-इसा घटना हुआ इसमें इससे हम देखते है इसका उटा इससे कोई निमा रागया इसका जो है से निरेठी पगड को दावा गया थोड़ा साथ प्रड़ा सांगाने चीज़ा जाए तिया प्रच नंगटी इसका अब रही निया अब रही निया चल गिया घर जाने बाद में एक बचल पानी परा तब लोकी चाहिते हैं पानी नहीं होता है, पनी को निक जायव देंगे, असम हिया ही टा बनाता था, बलता होता कि गोली शुटा, तामरा उसम तुसा अदमी सब बोला कि उसम भाग याई नहीं भागा, अब असमरा भाहिन सब कर नरीदा के जान मर्दी यार की बोलेंगे, क्या लगता है कि कौन नरीटी राविया, नराटी बोला उसम नहीं बोलता है कि बदमासाया, हम देखें पांच वो मोटर सेकी था, अब बोली भी फुटा, तीन ब्यक्ति, जो कि दो पूत्र और एक माता थी, वो इट बनाने कार पर किया करती थी, वो रात में जब आदी तु जो बनाए वे इतु को ढखने के लिए आई थी, अले सुबह तक वो जब घर नहीं पहुची, और तब यहां जब मजदूर लोग काम करने आए, तोनों देखा कि वो तीनों मृत वस्ता में थे, जिसकी सूचना उनके द्वारा थाना को दी जाई, अभी हम लोग यहां पर जाई प्रताल करा रहा है, आज की ता कारवाई की जाएक हैूं